SIP in ETF Systematic Investment Plan in ETF is good for both, long term and short term तो friends, आज हम ये देखने जा रहे हैं कि किस तरह हम risk-free investment से decent profits earn कर सकते हैं और आपको इससे जो profits मिल सकते हैं वो बैंक FD से काफी स्यादा या यू कही है कि बैंक FD से almost double मिलेगा तो शुरू करते हैं Guys, ETF really works It is good for those who are not very active in share market And also, you can manage ETF very easily without the help of any mutual fund manager और दोस्तो, ETF का एक benefit है कि यहाँ पर mutual fund के comparison में charges काफी कम है लेकिन friends, जिस तरह आप mutual fund में 5 years, 10 years, discipline से SIP करते हो उसी तरह यहाँ पर भी आपको SIP करना होगा तो Guys, अब मैं आपको कुछ ETF के returns दिखाने जा रहा हूँ अब हम Chrome पर आ चुके है यहाँ पर हम Nifty Beast SIP के returns देखेंगे तो मैं यहाँ search bar में Nifty Beast SIP calculator डालने जा रहा हूँ तो अब हम यहाँ पर money control के link पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो Nippon India ETF Nifty Beast का SIP calculator आ चुका है तो थोड़ा नीचे scroll करने पर आप यहाँ पर amount देख सकते हो जो है 10,000 रुपीज तो अब हम dates पर जाएंगे यहाँ की जो starting date है हम उसे 5 यह से कम कर देंगे इसका मतलब हम इसको around 8 June 2016 के आसपास कर देंगे आप ending date को same ही रख देना तो अब हम इसे submit कर देंगे अगर आपको कोई odd time span का returns चेक करना है तो आप उस हिसाब से dates को change कर लेना तो इस हिसाब से अगर आपने per month around 10,000 रुपीज invest किया होता without any doubts तो आपको अच्छे खासे returns मिल जाते तो अब हम नीचे थोड़ा सा scroll करेंगे आप यहाँ पर SIP returns का summarize table देख सकते हो और आप यहाँ इस table में एक से लेके 10 साल तक के SIP returns देख सकते हो जो काफी अच्छा है यह है तीन साल का return यह है 5 years का return और finally यह है 10 years का return और अब हम यहाँ 5000 रुपीज पर month का investment के returns देखने जा रहे हैं अब हम यहाँ पर amount को adjust करके 5000 रुपीज कर देंगे यहाँ पर सारी rates को same ही रखेंगे और अब हम submit के बटन पर click कर देंगे यहाँ पर अब आप 5000 रुपीज के returns देख सकते हो और अब थोड़ा scroll करने पर आप फिर से SIP returns का summarize table देख सकते हो और आप यहाँ इस table में एक से लेके 10 साल के SIP के returns देख सकते हो जो काफी अच्चा है यह है 5 years का return और यह है 10 years का return तो अब हम bank BC ETF का SIP returns देखेंगे लेकिन दोस्तों उससे पर ने चैनल को subscribe कर देना और bell notifications को enable कर देना जिसे कि आप कोई future videos मिस्स ना करें हमारे previous videos में हमने जो stocks के levels आपके साथ share किये थे उन में से काफी stocks दिये हुए buying range से काफी उपर trade कर रहे है अगर आप ये video देखना चाते हो तो link is in the description और दोस्तों end तक देखते रहना ताकि आप कुछ important मिस्स ना करे और अगर आपको किसी और ETF के SIP के बारे में जानना हो तो नीचे comment कर देना So coming back to bankbiz यहाँ पर आप search box देख सकते हो वहाँ पर आपको nippon bankbiz search करना है यहाँ पर दोस्तो nippon india bankbiz ETF के link पर click कर देना है लोड होने पर थोड़ा नीचे scroll करके calculate returns पर click करना है और वहाँ पर SIP calculator के option पर click कर देना है यहाँ पर amount को 10,000 रुपीज ही रख देना है तो अब हम dates पर जाएंगे यहाँ की तो starting date है उससे हम 5 years से कम कर देंगे इसका मतलब हम इसे around 8 June 2016 कर देंगे आप ending date को same ही रख देना तो अब हम इसे submit कर देंगे तो आप यहाँ पर bank b.gtf के returns देख सकते हो अगर आपको कोई और time span का returns चेक करना है तो आप उस हिसाब से dates change कर लेना अब हम थोड़ा सा नीचे scroll करेंगे आप यहाँ पर SIP के returns का summarize table देख सकते हो यह है 3 years का return यह 5 years का return और यह है 10 years का return So guys, that's it for the SIP calculator part अगर आपको stock के अलावा ETF में swing trading कैसे करते है और risk-free 5% profit कैसे मिला सकते है in very short time तो आप हमारे पिछले वीडियोस देख सकते हो links are in the description अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो like, share, subscribe करना ना भूले जिससे कि आप आने वाली नई strategies मिस ना करें और यह वीडियो आपके friends, relatives के साथ जरूर शेर करें जिससे कि वो ETF के बारे में aware हो और अपने life में एक अच्छी सी investment opportunity मिस ना करें क्योंकि ETF एक अच्छा विकल फे mutual fund को replace करने के लिए Please note that all of the trades, calls and tips which were given in this video are for educational purposes only कि अजय के पूरिए टूर्च जूर भूब लुड़ा कि अमने कर दोड़ी तूल पी खाल, भया जो।